हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप शाम की छोटी मोटी भूख में आसानी से बना सकते हो। घर के कुछ सामान से ये काफ़ी जल्दी बन जाता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस रेसिपी को बनाएंगे उबले हुए आलू से। उसके लिए क्या करना है, तीन बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू लेना है जिसको हमने मैसर से मैश करके लिया। आप चाहें तो ग्रेटर से ग्रेट करके भी ले सकते हो। तो अब इस आलू को स्पाइसी और चटपटा बनाएंगे। उसके लिए क्या करेंगे, एक टुकड़ा प्याज लेंगे, एक टुकड़ा नहीं है सॉरी, एक पीस प्याज है। तो अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच कटा हुआ बारीक धनिया, साथ में ही डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसीलिए डाल रहे हैं। और नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसमें सत्तर तरह का सामान डाल दो, टेस्टी अपने आप बनेगा। एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, ये भुना हुआ जीरा पाउडर है। और एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स की जगह आप हरी मिर्ची भी ले सकते हैं या फिर लाल मिर्ची पाउडर, जो है आपके पास वो ले लें। अब थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए इसमें डाल देंगे आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर या फिर अमचूर पाउडर, दोनों में से कोई एक चलेगा। अब इसमें मेन इंग्रेडिएंट जाएगा वो है चावल का आटा। दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा डालने से क्या होता है, एकदम क्रिस्पी बनेगा, तेल तो बिल्कुल भी नहीं सूखेगा। और आप ठंडा होने के बाद भी खाएंगे ना तो एकदम कड़क ही रहेगा, लगेगा ही नहीं कि ये ठंडा में सॉगी हो गया, सॉफ्ट हो गया, बिल्कुल भी नहीं। तो यदि है तो ज़रूर से डालें और नहीं है तो फिर आप दो चम्मच सूजी डाल सकते हैं। सूजी से भी एकदम क्रिस्पी बनता है क्योंकि आलू में जो मॉइस्चर रहेगा वो सूजी सोख कर लेगा और एकदम ड्राई हो जाएगा। तो देखिए सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो हमने हाथ धो लिया है, हाथ धोने से चिपकता नहीं है। अब कटलेट के शेप में बना लेंगे। आप चाहें अपने पसंद का किसी भी शेप में बना सकते हो, लेकिन आज मैं इस तरह से ट्रायंगल के शेप में बना रही हूँ क्योंकि देखने में काफ़ी सुंदर लगता है इसीलिए, और बनाना भी इजी है, तुरंत बन जाता है। बस तीनों साइड इस तरह से प्रेस कर दें, बन के रेडी हो गया। बाकी का भी सेम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे को बना के रेडी कर लिया है। तो अब इसे हम क्या करेंगे, साइड में रख देंगे। अब दूसरी तरफ क्या करेंगे, एक बाउल में लेंगे एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा भी ले सकते हैं, मैदा भी ले सकते हैं। अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डालेंगे आधा चम्मच कच्चा जीरा। कच्चा जीरा से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और साथ में ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर ये तीखी वाली नहीं है, सिर्फ रंगत के लिए मैं डाल रही हूँ। अब थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरह से घोल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, गाढ़ा भी नहीं रखना है, मीडियम रखना है कि कटलेट अच्छी तरह से डीप हो जाए उसमें। तो देखिए बहुत ज़्यादा हमने गाढ़ा नहीं रखा है, पतला भी नहीं रखा है। इस तरह से कंसिस्टेंसी हमें करनी है। अब दूसरी तरफ लेंगे थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स। यदि आपके पास ब्रेड क्रम्स हैं तो ठीक है, नहीं है तो आप यदि ब्रेड है तो ब्रेड को मिक्सी के जार में पीस के भी आप ले सकते हो। और यदि ब्रेड भी नहीं है तो आप सूजी इसके ऊपर कोट कर सकते हो, या फिर बारीक वाली सेवई जो आती है ना वो। आप डीप करके इस तरह से ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेंगे।
एकदम इजी है, आसानी से बन जाता है। यदि आपके पास फ्रिज में दो आलू है ना तो दो आलू का भी बना सकती हो आप। तो देखिए अब इसी तरह से सारे को बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे को बना के रेडी कर लिया है। तो चलते हैं फिर अब इसे फ्राई करेंगे। तो अब इसे सिंपल तरीके से फ्राई करना है। तेल गरम करेंगे और गरम तेल में एक एक पीस करके डाल देंगे। यदि कम आँच में आप तेल को कम गरम करोगे तो बहुत ज़्यादा तेल सोख लेगा। क्रिस्पी तो बनेगा लेकिन ऑयली हो जाएगा। तो अब इसे पलट पलट के गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। तो अब ये पूरे अच्छी तरह से एकदम क्रिस्पी भी हो गया है, गोल्डन कलर का भी हो गया है। तो निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो अभी आलू का कटलेट बन के रेडी हो गया है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।